एक सॉफ्ट हिंदुत्व और हार्ड हिंदुत्व। उन्होंने कहा सॉफ्ट हिंदुत्व की बात अलग है, अब और हिंदुत्व को और ज़्यादा मजबूत करेंगे।
हिंदुत्व केवल हिंदुत्व है और हिंदू वो है जिसके मन में राम राज्य की परिकल्पना है। हिंदू वो है कि सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्, वो हिंदू। हिंदू वो है अयम निजः परो वेति गणना लभते तेषाम उदार चरिता नाम तो वसुधैव कुटुंबकम। आपको पता होगा कि G20 का जो स्लोगन है वो वसुधैव कुटुंबकम। सारे हिंदू विश्व में ऐसा कोई भी राष्ट्र नहीं है जो वसुधैव कुटुंबकम की भावना लेकर के चले। अकेला हिंदुस्तान है। यहाँ के ऋषियों की जो परंपरा डाली थी, उन्हीं परंपरा और उसी आदर्श का पालन करते हुए हमारे भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी ने वसुधैव कुटुंबकम स्लोगन दिया G20 में। तो यही सच्चा हिंदुत्व है। और ये जो भारतीय जनता पार्टी है ये दो बिंदुओं पर टिकी हुई है, अंत्योदय और एकात्म मानववाद। अंत्योदय जो सबसे कमजोर सबसे गरीब व्यक्ति है, जब उसका उदय होगा तो भारत का उदय होगा। एकात्म मानववाद मतलब सबके अंदर एक ही आत्मा है, चींटी से लेकर हाथी तक, गरीब से लेकर अमीर तक, छोटे से लेकर बड़े तक। तो ऐसे मान बिंदु पर जो पार्टी खड़ी हुई है, ऐसी पार्टी के लोगों को, हम लोगों को हिंदुत्व की परिभाषा अखिलेश न समझाएं तो ज्यादा अच्छा होगा।
भाई आप।
जिस रोड पर ये देश चल पड़ा है, इससे विपक्ष के पेट में दर्द होना बहुत स्वाभाविक बात है। देश का कल्याण, जनता का कल्याण, पिछले 70 सालों में क्या हुआ, अखिलेश के पिताजी ने जो रास्ता अपनाया था उसमें क्या हुआ, कांग्रेस ने जो अपनाया उसमें क्या हुआ, अब मोदी जी ने सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास, सबका साथ, इस महामंत्र को लेकर के जो रास्ता निकाला है, मुझे लगता है हिंदुस्तान की जनता इसकी मुरीद है। और परिणाम ये होगा कि 2024 के चुनाव में मुझे लगता है 350 से ज़्यादा लोकसभा जीत करके मोदी जी देश के प्रधानमंत्री बनेंगे।